ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारिये बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो साधर जैसी कृष्ण हमारी यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिदर्मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल यह राशीफल है 30 नवंबर 2020 सोम बार का दिन है कार्तिक माह के शुकल पक्ष की पूर्णी माति थी है स्नान दान की मुर्णीवा एवं कार्तिक स्नान का अंतिम दिन रहेगा रोहिनी नामक नक्षत्र होगा व्रशब राशी में चंदर्मा बित्टिमान रहेंगे दिशा सूल के अगर हम बात करें तो पूरु दिशा में रहेंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुकसान दाईसा भीत होगा यदि किसी कारण वस पूरुदिशा की यात्रा करना बहुत ज़ादा आवश्यक हो तो दरपन में अपना चेरा देख करके यात्रा शुरू कर सकते ही राहुकाल जो की प्रातह साड़े साथ बजे से लेके नो बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब मांगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए दैनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरिदेव वरश्चिक रासी में वहीं चंद्रमा ब्रशब रासी में, मंगल ग्रह मीन राशी में, बुद्ध तुला राशी में, देव गुरु ब्रहस पती जो की मकर राशी में, शुक्र ग्रह तुला राशी में, शनिदेव मकर राशी में, व्रहु वरशब तथा केटू वरश्चिक रासी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश, व्रशप, सिंग, कन्या, धनू और मीन ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशाली रहने वाली है दिन इनके लिए लाप प्रसिद्ध होगा धनलाप के साथ मान सम्मान पतपरतिष्ठा का योग बनने वाला है घर परिव अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की आप अपनी प्रतिभा व उर्जा द्वारा हर चुनोती को स्विकार करेंगे रचनात्म कारियों को करके आप आगे बढ़ेंगे विशेश करके बाहर और घर में दोनों जग तो या रिष्तेदारों से किसी भी प्रकार की उम्मित बिल्कुल न करे जो करना है आपको खुद को ही करना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप इलाईची भोजन के बाद खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होग जिससे आपके घर परिवार में खुशी का माहोल निर्मित होगा यदि आप स्वयम का विकास करना चाहते हैं तो आपको अपने स्वभाव में थोड़ा सा जो है लचीला पन रखना चाहिए कुल मिलाकर के दिन बहुत अच्छे से वितित होगा जीवन में सब कुछ होते भी आपको महसूस होगा और उपाय के रूप में यदि शंकर भगवान के मंदिर में चावल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की आज किसी दिर्ग कालिक लाब की योजनाओं पर कारी शुरू हो सकता है कायमकाज और पारिवारिक जिम्मेदारियों के बीच ताल मेल बिठाना एक चुनोती रहेगी परन्तु आप सब कुछ सुनियोजित तरीके से कर पाने में सक्षम रहेंगे इस दर्मियान आपको परिणाम भी प्राप्त होंगे परन्तु ध्यान रखे कि अंजान व्यक्ति पर अधिक भरोसा न करे अन्यथा आपको परिशानिया उत्पन हो सकती है तथा व्यापार व्यवसाय और अपने कारिय पर आपको गंभीरता पुरुवक ध्यान देना चाहिए उपाई के रूप म यदि आप पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग जो की हारा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की घर में किसी मांगलिक प्रसंग या शुब आयोजन की योजना बनेगी आप बुद्धि बल द्वारा तथा अपनी चतराई के द्वारा कई कार्य तुरंत निप्टानी में सक्षम रहेंगे पिछले काभी समय से चल रही चिंता का कोई न कोई समाधान आपको मिल जाएगा जिससे आप अपने मन में मांसिक शांती अनुभव करेंगे अपने ही कुछ नस्दी की लोग बंदे कारियों में रुकावट या औरोध उत्पन न कर सकते हैं इसलिए ऐसे लोगों से आपको सावधान रहना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप पीपल के पेड के नीचे थोड़ी शी मिस्री चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबि आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की समाई की गती आपके पक्ष में हैं भविशी की योजनाओं को लेकर पिछली नितियों पर चलना ही उचित रहेगा काम की व्यस्तता के अलावा परिवार व दो सकती है बहतर होगा कि किसी के साथ विवाद न करे तथा धैर ये तथा शांती बनाए रखे और उपाय के रूप में यदि आप भगवान विशनु जी के मंदिर में हल्दी चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भ अंपरकों का दाइरा भी आपका बढ़ेगा पुछ ले कुछ समय से चलिया रहे चिंताओं से आपको रहत मिलेगी आर्थिक इस्तिती में सुधार होगा तथा आपकी डेंदाडियां भी लगभग कम होती जाएगी आपको सयम और धैर से काम करना चाहिए उपाय के रूप म गाय को हरी सबजी या हरी घांस खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आपके आसपास का वातावरन सुखद रहेगा रुके हुए अटके हुए क पूरे करने के लिए समय और दिन उत्तम है सही समय पर सही निर्णे लेना आपके भागिशाली को और अधिक मजबूत बनाएगा अपने परीजनों के साथ बेट करके अपने सुख तथा दुख की बातों को आप साजा करेंगे अगर आप अपने कार्य में किसी अंजान व्य व्यक्ति से संबंदित कोई अप्रिय घटना या अशुप समाचार मिलने से मन आपका दुखी हो सकता है करक्षित्र में हर काम को बड़ी संजीदगी वा गंभीरता से आपको लेना चाहिए थोड़ी सी लापरवाही के परिणाम नुकसान दायक हो सकते हैं प्रापर्टी सं मंदित भी कुछ नए काम की आप योजना बना सकते हैं उपाई के रूप में घर के मंदिर में यदि आप कच्चे दूद का भोग शकर डाल करके लगाएंगे तो आपका दिन शुपलताई सा भी थोगा और आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका प परिपूर्ण आप महसूस करेंगे युवा वर्ग को किसी विशेश परिक्षा में सफलता प्राप्त होगी और नुकरी आदी के कारियों में भी उनको सफलता मिलने वाली है निकट संबंधियों से चर्चा करते समय मर्यादा का ध्यान रखना बहुत अवश्यक होगा व्या चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलताई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आज समय सामान निफलतायक है घर में शुक्षानती बनी रहेगी कोशिश करने पर मन चाहे कारिया आ आपको जाना महसूस होगी उपाई के रूप में यदि आप लाल कुंकुम का तिलक लगाएंगे तो आपका दिन शुफलताई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की ज्यान वर्धक दिन करने में सक्षम रहेंगे आपकी समवेदन सिलता समाज में आपको एक नई पहचान प्रदान करेगी लोग आपको पसंद करेंगे और उपाई के रूप में यदि आप भोजन के बाद गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलताई साबित होगा आपका भागिशाली अं इस्तिदार के प्रती गलत फेमी भी समाप्त होगी लक्षो की प्राप्ती के लिए जी तोड मेहनत करें अवशी ही आप सफल हो जाएंगे ध्यान रखे कि क्रोद वह आवेश में आकर अपना बना बनाया काम आप बिगार सकते हैं इसलिए इस प्रकार के व्यभार से आपको नीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की भोतिक सुक्सुधाव में आपको व्रद्धी होगी तथा समान विचारधारा वाले लोगों से आपका संपर्क होगा आपके किसी खास हुनर या नौलेज की तारीफ होगी लोग आपको पसंद करेंगे धन प्राप्ती के भी उत्तम आउसर आपको मिलने वाले हैं उपाई के रूप में माता महालक्षमी को यदि आप कोई भी पीले रंग का फल चड़ाएंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जो की चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा तो मित्रो अब आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्च कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी क्रश्न सादर धन्यवाद